यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील के डोलंबा से वड़गांव का खस्ताहाल पांदन यानी पगडंडी रास्ता परिसर के किसानों के लिए नरक यातना केंद्र बन गया है। कीचड़ से पटे पड़े इस पांदन रास्ते पर किसानों के ट्रैक्टर धंसने लगे हैं। विधायक से लेकर स्थानीय जनप्रतिनिधि भी इस मुद्दे पर चुप्पी साधे हुए हैं। पेश दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की ये रिपोर्ट।
पगडंडी मार्ग के कीचड़ की दलदल में फंसा हुआ यह ट्रैक्टर डोलंबा के किसान सुभाष किशन राउत का है, जो हाल ही में कीचड़ में जा धंसा। कड़ी मेहनत और मशक्कत के बाद अन्य दो ट्रैक्टरों की मदद से इस ट्रैक्टर को बाहर निकाला गया। बताया जाता है कि किसान सुभाष अपने बागीचे से मौसम्बी फल उतारने के लिए ट्रैक्टर से खेत जा रहे थे, लेकिन रास्ते पर कीचड़ की दलदल की बदौलत उन्हें नरक यातनाओं से गुजरना पड़ा। इस बदहाल रास्ते पर वाहनों के धंस जाने से फल और बागीचों से फल और फसल का माल ढोने में किसान वर्ग न सिर्फ असफल हो रहा है, बल्कि उनकी बागीचों और खेत की फसलें खराब होने से उनका बड़े पैमाने पर आर्थिक नुकसान होना लगभग तय माना जा रहा है। मालूम हो कि सन 2012 में रोजगार गारंटी योजना के तहत दिग्रस तहसील के डोलंबा से वड़गांव पांदन रास्ते यानी इस पगडंडी मार्ग के निर्माण कार्य को मंजूरी मिली थी, लेकिन विधायक संजय राठौड़ और उनके स्थानीय ग्रामीण जनप्रतिनिधियों की उदासीनता के चलते इस रास्ते का निर्माण कार्य अब तक नहीं हुआ है, जिस वजह से स्थानीय किसान खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। इस पगडंडी मार्ग के निर्माण कार्य को लेकर सन 2012 से स्थानीय किसानों, खेत मजदूरों सहित गांव वालों ने न सिर्फ सरकारी दफ्तरों के हजार बार चक्कर काटे, बल्कि दिग्रस तहसील में इस मुद्दे को लेकर सन 2014 में बेमियादी अनशन भी छेड़ा गया था, लेकिन संबंधित विभाग ने उस समय शब्द छल से भरपूर आश्वासन देकर समस्या का हल ढूंढने की कतई कोशिश नहीं की। आज भी यह समस्या जस की तस बनी हुई है। मालूम हो कि वर्तमान कैबिनेट मंत्री संजय राठौड़ अपने राजनीतिक जीवन के शुरुआती दिनों में किसानों के हक की, इंसाफ की दबंग आवाज बनकर उभरे थे, लेकिन आज उनके होते हुए भी उनके निर्वाचन क्षेत्र के किसान खुद को असहाय महसूस कर रहे हैं। गौरतलब है कि 10 साल पहले डोलंबा वड़गांव परिसर के किसानों ने जनता से चंदा लेकर इस पगडंडी मार्ग की सफाई की थी। साल 2012 में रोजगार गारंटी योजना के तहत मंजूर हुए इस मार्ग का भूमि पूजन वर्तमान कैबिनेट मंत्री संजय राठौड़ के कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में किया गया था, लेकिन राठौड़ समर्थकों और संबंधित जनप्रतिनिधियों के कथनी और करनी में अंतर के चलते किसानों की उम्मीदें धरी की धरी रह गई। ऐसे में अधूरा पड़ा डोलंबा वडगांव पांदन मार्ग यानी पगडंडी मार्ग आज भी विकास को तरस रहा है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।